हाय गाइस, मेरा नाम है robin. सो आज का जो हमारा टॉपिक है वो, सॉरी गाइस ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो I need to take this call. Hello, हाँ जी योगी जी, गुड इवनिंग योगी जी। ओ सॉरी, पाए लागू योगी जी। जी जी robin बात कर रहा हूँ। अच्छा, आज से नाम रवि? अरे बिल्कुल बढ़िया योगी जी, मैं तो खुद ही चाह रहा था कि मेरा नाम रवि हो जाए। बस एक रिक्वेस्ट थी सर कि रवि के साथ किशन भी ऐड कर लूँ क्या, तो क्या पता मेरे भी अच्छे दिन आ जाएं। जी जी, तो योगी जी आप ये सारा काम अकेले करेंगे क्या? अरे बिल्कुल योगी जी, कैसी बात कर रहे हो, मैं आपकी मदद नहीं करूँगा। जी जी, जल्दी से जल्दी देखिए, अगर मैं दिन के अट्ठारह घंटे काम करूं, संडे दिवाली सारी छुट्टियां भूल जाऊं, तो मैं अगले महीने तक आपको रिपोर्ट पूरी फाइनल करके कंप्लीट करके दे दूंगा। जी जी योगी जी, बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपको सबके नाम की लिस्ट आपको पूरी दे देता हूं मैं। जी thank you Yogi ji. Sorry guys, वो थोड़ा सा मजाक था, मेरा नाम अभी भी robin ही है। तो आज का हमारा टॉपिक है वो है propaganda. बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है ये आज का propaganda. तो आज propaganda के बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और सोचिएगा ज़रूर कि क्या हमारा भी कभी कटा है या फिर कटता जा रहा है। और हाँ, अगर अभी तक आपने इस kaash को सब्सक्राइब नहीं किया है तो guys be a part in this journey of Kaash by subscribing and sharing. हम ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके सामने लाते रहेंगे। सबसे पहले propaganda का मतलब, तो ऐसी जानकारी जो विशेष रूप से एक पक्षपाती या भ्रामक प्रकृति की है, जिसका उपयोग राजनीतिक कारणों में किसी एक धारणा या पॉइंट ऑफ व्यू को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है, उसे कहते हैं propaganda. वीडियो को पूरा देखने पर आप अच्छे से समझ पाएंगे इस propaganda को। और ये propaganda जो है ये किया जाता है किसी एक व्यक्ति या एक ग्रुप के द्वारा, जिसे propagandist कहा जाता है। तो इस वीडियो में हम इन दो वर्ड्स का काफी यूज करेंगे, propaganda और propagandist. तो propaganda जो अभी समझाया था और propagandist वो व्यक्ति या फिर ग्रुप जो propaganda फैला रहा है। सेवन डिफरेंट टाइप्स के होते हैं ये propaganda, तो एक बार उस पर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले आता है आपका बैंड वैगन। इसमें जो लीडर है या propagandist है वो ये खबर फैला देता है कि भैया सब कर रहे हैं, सभी का भला इसी में है, तो करना ठीक है, और सब लग जाते हैं इसी रेस में। अगर मैं इस kaash को लेकर के बैंड वैगन का यूज़ करूं तो मैं कहूंगा कि भैया सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आपका भला भी इसको सब्सक्राइब करने में है, तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। लेकिन मैं ये propaganda नहीं फैला रहा हूं और ना ही ये कोई propaganda है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दूसरा आता है आपका टेस्टिमोनियल। इसमें सहारा लिया जाता है फेमस पर्सनैलिटीज़ का, एथलीट्स का, या ये कहें कि सेलिब्रिटीज़ का। सेलिब्रिटीज़ को लेकर के प्रचार किया जाता है या उनको अपने साथ शामिल कर लिया जाता है और फिर खबर या propaganda फैलाया जाता है।
तीसरा नंबर पे आता है आपका प्लेन फोक्स। इसमें जो लीडर है या propagandist है उसकी लाइफ को एक साधारण व्यक्ति या मिडिल क्लास व्यक्ति की लाइफ के साथ में कंपेयर किया जाता है और फिर ये खबर फैलाई जाती है कि भैया देखो इस लीडर को, क्या आम आदमी जैसी जिंदगी ये जीता है। और इससे मुझे याद आया, मेरा झोला कहाँ गया। चौथे नंबर पे आता है आपका ट्रांसफर। तो ट्रांसफर में जो लीडर है या propagandist है वो सहारा लेता है कोई फेमस कोट का या कोई हिस्टोरिकल लीडर की कोट का या फिर कोई धर्म की कोई कोट का, और उसका सहारा लेकर के propaganda फैला दिया जाता है, लोगों में खबर बांट दी जाती है, फैला दी जाती है। पांचवें नंबर पे आता है आपका फियर। फियर यानी कि डर, लोगों में डर बना दिया जाता है और ऐसा डर जिसका इलाज सिर्फ propagandist के पास ही है, तो सारे लोग जुड़े रहते हैं उस propagandist के साथ। छठे नंबर पे आता है आपका लॉजिकल फैलेसीज। बेसिकली लॉजिक या तर्क होता है किसी एक या ज्यादा परिसर में से निष्कर्ष या कंक्लूजन निकालना, लेकिन लॉजिकल फैलेसीज वाले इस propaganda में जो निष्कर्ष या कंक्लूजन निकाला जाता है वो होता है गलत। आज के टाइम पे ये काफ़ी प्रचलित है, जैसे कि अगर कोई सरकार या बीजेपी सरकार का विरोधी है तो उसे एंटी नेशनल का टैग लगा दिया जाता है। तो ये एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इस लॉजिकल फैलेसीज वाले propaganda का। और लास्ट में आता है नेम कॉलिंग। तो लॉजिकल फैलेसीज के जैसे ही नेम कॉलिंग भी काफ़ी ज़्यादा फेमस, काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है आज के टाइम पे। इसमें होता यह है कि जो भी व्यक्ति propagandist के आइडिया या propagandist के एंटी अगेंस्ट जाता है उसे नेगेटिव नाम, नेगेटिव सिंबल्स दे दिए जाते हैं, जैसे terrorist, racist, fascist, anti national या पप्पू, इसी प्रकार के। और Hitler, जिसे propaganda का बहुत बड़ा लीडर माना जाता था, उसने भी अपने टाइम पे कहा था कि all that matters is propaganda. तो बेसिकली propaganda और एजुकेशन में डिफरेंस ये होता है कि propaganda कहता है हमसे कि आप ये सोचो, और एजुकेशन कहती है कि सिर्फ सोचो। तो एजुकेशन का सहारा लेकर के सोचिए ज़रा इस propaganda के बारे में। चलिए अब देखते हैं propaganda के कुछ रीसेंट एग्जाम्पल्स को। मिस्टर Amit Malviya को तो आप सब लोग जानते ही होंगे, और अगर नहीं जानते तो बता दूं कि ये है हमारी सरकार के, हमारे national head of information and technology. तो क्या सही information देते हैं ये अपनी tweets के ज़रिए? इनके tweets काफ़ी ज़्यादा फेमस होते हैं। लखनऊ में जब सीएए प्रोटेस्टर्स काशिफ साहब जिंदाबाद कह रहे थे तो सर ने सुना पाकिस्तान जिंदाबाद और शुरू कर दिया अपना propaganda. हमारे पूर्व प्रधानमंत्री manmohan singh जी का एक वीडियो क्लिप वायरल किया जिसमें manmohan singh जी बोल रहे थे कि governments of Madhya Pradesh and Chhattisgarh were very good.
The governments of Madhya Pradesh, the governments of Chhattisgarh were very good.
तो अमित सर ने लिखा कि rahul gandhi देखिए कैसे manmohan singh जी आप ही को गलत बता रहे हैं। पर जब पूरा वीडियो क्लिप देखा तो उसमें manmohan singh जी बोल रहे थे कि my relationships with the government of Madhya Pradesh and Chhattisgarh were very good. Sir ने पीएम मोदी के लिए ट्वीट किया और लिखा कि ये देखिए, ये है हमारे सबसे पहले हेड ऑफ स्टेट जो कुंभ गए। पर जब रिसर्च करी तब पता चला कि पंडित जवाहरलाल नेहरू और हमारे पूर्व राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद भी कुंभ मेले जा चुके हैं। ऐसे ही ना जाने कितने tweets national IT head ने किए, जिसका मूल उद्देश्य था propagandist को समर्थन देते हुए propaganda को फैलाना। इस पूरे आर्टिकल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में एडेड है, वहां से जाके आप एक बार जरूर पढ़िएगा और समझिएगा कि सोशल मीडिया कितना बड़ा किरदार निभाता है इस propaganda को फैलाने में। सारे डॉट्स को कनेक्ट कर ध्यान दीजिए, बड़ा इंटरेस्टिंग होता है ये propaganda. जरा देखिए एक बार इस वीडियो को।
Huge reason why India has won, uh, why the BJP has won by such a landslide is their absolute propaganda. I think it's really important to note that the one thing the BJP did right was propaganda. In India, most passive news is propaganda. And the way that they went about that was by using WhatsApp.
तो देखा propaganda फैलाने में कितनी हेल्प मिलती है मीडिया से। मीडिया कैसे काम कर रहा है ये तो आप सब सुन ही रहे होंगे, और अगर आपने हमारा trp का वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन से जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। मीडिया और propaganda दोनों साथ में ही चलते हैं, जैसे WhatsApp groups, Facebook groups, TV media, ये दोनों ऐसे साथ में ही चलते हुए propaganda फैलाते हैं ऐसे कि लगे कि सच। Hitler ने साथ में ये भी कहा था कि make the lie big, make it simple, keep saying it and eventually they will believe it. Recently एक propaganda का एग्जाम्पल ये भी देखने को मिला कि जब बिहार में प्रचार देखने को मिला लेट सुशांत सिंह राजपूत की फोटो को लेकर के, और इसका काफी बड़े स्तर पर propaganda का इस्तेमाल होता है और उसका हम पर क्या असर होता है, देख, देखिए जरा एक बार इस वीडियो को।
नहीं रह सकती हैं, ये टकराव होगा, जरूर होगा।
और यूपी के ही महाराजगंज में हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने एक चर्च में प्रार्थना सभा रोक दी। आरोप लगाया कि यहां धर्मांतरण हो रहा था। पुलिस ने जांच में यह पाया कि सिर्फ कुछ विदेशी यहां आए थे।
नाथूराम गोडसे अमर रहे का नारा हमारे कार्यकर्ताओं ने लगाया है। नाथूराम गोडसे हमारे आदर्श हैं।
नाथूराम गोडसे जी पे आरएसएस का कथित नाथूराम गोडसे जी पे जी पे हाँ
नाथूराम गोडसे जी इतिहास याद रखेगा सुष्मिता जी, ये गद्दारी है, इसको कहते हैं देश के।
ये ऐसा है ना।
ये तो बड़ा ही छोटा सा एक एग्जाम्पल था जो मदद कर रहा था उस propagandist की, उसका वो propaganda फैलाने में। लेकिन और भी काफी कुछ कर सकता है ये propaganda. आसान शब्दों में कहें तो हम चाबीनुमा खिलौने बन जाते हैं, अपने ही सवालों पर ताला लगा लेते हैं। लेकिन क्या हम इसे रोक सकते हैं? क्या हम इस propaganda को बंद कर सकते हैं? शायद नहीं, पर सवाल जरूर पूछ सकते हैं। फेक न्यूज, फेक न्यूज काफी अहम किरदार निभाती है, काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस propaganda को फैलाने में। आप हमारा फेक न्यूज का भी वीडियो यहाँ आई बटन से जाके देख सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे चाबीनुमा खिलौनों की, तो देखते हैं जरा ये वीडियो।
था। तो मैं कहूँगी मोदी जी आप अब बाकी का जो टर्म है उसमें एंजॉय करिए। Please Modi ji, we don't deserve you.
And at the core of it, if you were to look at drawing room conversations, the drawing room conversations would be that Mr. Modi is a great man, he wants to do the great things, but the country is not ready for the greatness yet. Is he doing too much too soon? Is India ready for the Modi big changes? Or is India not ready for the Modi big changes?
और दिल्ली की जनता ने भी इस बात को साबित किया है कि अब ईवीएम का मतलब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन नहीं, बल्कि इसका मतलब हो चुका है एवरी वोट मोदी।
क्या मैं बीजेपी के विरोध में हूं? नहीं। क्या मैं मोदी जी के विरोध में हूं? बिल्कुल नहीं। लेकिन इस propaganda के विरोध में जरूर हूं और हमेशा ही रहूंगा। उम्मीद करता हूं इस वीडियो के जरिए आप ये propaganda का सही मतलब समझ पाए होंगे। इस लोकतंत्र में, इस डेमोक्रेसी में अपने सवालों पर ताला ना लगाकर उनकी अहमियत जान पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, हमारे काम आपको पसंद आ रहा होगा। वीडियो को लाइक करके बताइएगा और कोई भी फीडबैक या सजेशन है हमारे लिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने इस kaash को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो be a part in this journey of Kaash by subscribing and sharing. इस चैनल को ग्रो करने में मदद कीजिए हमारी। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। Till then keep supporting Kaash.